नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi। आते आना शुरू कर दीजिए। बॉम्बे में अगर आपको कुंडली दिखानी, सुबह नौ से दोपहर बारह बजे तक आपके साथ जुड़े रहेंगे हम और मुलाकात भी करते रहेंगे आप। दस तारीख के बाद ग़ाज़ियाबाद, इन बिटवीन अहमदाबाद और सूरत, ये शहर हैं जहां पर आप जुलाई में हमसे मुलाकात कर सकते हैं। पूरी जुलाई इन शहरों में हम उपस्थित रहेंगे। पितृऋण शांति के लिए भी आप अपने नाम का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, इसकी भी व्यवस्थाएं आरंभ हो चुकी हैं, इसको भी आप करवा सकते हैं। आइए शुरू करते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा की और बताते हैं पूरा दिन आपका कैसा बीतेगा। राहु काल, गुलिक काल और पंचांग भी, अर्थात किस नक्षत्र में चंद्रमा आज आपके लिए क्या फल लेकर के आया है। तो शुरुआत ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
पंचांग आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष दशमी है, शाम सात बजकर चौवन मिनट तक। इसके बाद एकादशी, चंद्रमा मेष, नक्षत्र अश्विनी रहेगा सुबह नौ बजकर चार मिनट तक। ये केतु का नक्षत्र है। इसके बाद भरणी, ये शुक्र का नक्षत्र होगा। दोपहर बारह बाईस तक सुकर्मा और उसके बाद धृति योग। तदनुसार दिनांक चार जुलाई दिन रविवार। राहु काल शाम साढ़े चार से छः, गुलिक काल दोपहर तीन से साढ़े चार। आगे बढ़ते हैं, अब आज की भविष्यवाणी करते हैं। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा फटाफट अंदाज में जानिए। संडे का दिन है, अलसाए अलसाए रजाई के अंदर, गद्दे के अंदर अगर आप पहाड़ों पे हैं या ब्लैंकेट के अंदर अगर आप मैदानों में हैं, कूलर के साथ गर्मी का आनंद ले रहे हैं, तो आज लेटे लेटे जान लीजिए दिन बीतेगा कैसा और दिन को बेहतर करने का उपाय क्या है। आइए आरंभ करते हैं अब आज के भविष्यवाणी का। मेष राशि, झगड़ों में आज उलझ सकते हैं, शिक्षा प्रभावित होगी, व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कष्ट दे सकता है, सोच समझकर निर्णय लीजिए। सरकारी क्षेत्र वालों को आज काम का लोड सताएगा, आज बॉस के साथ विवाद हो सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच सौहार्द बना रहेगा, बच्चों का सुख आज मिल रहा है। लव लाइफ प्रभावित होगा, इसको लेकर के आपको थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है अगर आपकी राशि मेष है? ओम गंगणपतये नमः। भगवान गणेश के इस प्यारे से मंत्र का जितना हो सके जाप करिएगा। और क्या नहीं करना आज, किसी को बिना वजह सताना नहीं है। मतलब वजह के साथ सताना शुभ होगा क्या? नहीं। लोग कई बार आपकी वाणी से भी अपने आप को सताया सा फील करते हैं, तो वाणी पर आज अंकुश रखने की आवश्यकता है। द्वितीय भाव के स्वामी शुक्र के नक्षत्र में आज चंद्रमा का संचरण है, तो वाणी पर अंकुश और मधुरता जरूर रहे। स्लेटी रंग शुभ है आज, चौवन प्रतिशत का, माफ कीजिएगा पचपन प्रतिशत का भाग्य सानिध्य में है। वृष राशि, शिक्षा के लिए आज का दिन अनुकूल है, व्यापार बेहतरीन है। प्राइवेट सेक्टर वालों को नई नौकरी के प्रयास सफल होता हुआ महसूस होगा। सरकारी क्षेत्र ठीक नहीं है, टफ सिचुएशन रहेगा। लेन देन सावधानी से करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच बहुत स्नेह और सौहार्द रहेगा। लव लाइफ आपके लिए प्रभावित करने का माध्यम बन सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम खांसी के साथ साथ माइग्रेन की समस्या दर्शाता है। क्या उपाय करना चाहिए आज? दाहिने हाथ से घी का दीपक ऐसे रख करके प्रज्वलित करें आप। माँ दुर्गा के समक्ष, भगवान गणेश के समक्ष, शिव परिवार के समक्ष, और सात बार शिव मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है आज? आज किसी को अपने राज की बात नहीं बतानी है। शुभ रंग आपके लिए भूरा, भाग्य प्रतिशत तिरेपन, तिरपन। मिथुन राशि, बहुत अच्छा समय है, अनुकूलता रहेगी, शिक्षा में लाभ होगा, किसी तरह की रुकावट नहीं आएगी। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव पैदा कर सकता है। सरकारी क्षेत्र बहुत उत्तम है, अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन मुश्किल पैदा करेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। लव लाइफ आपके लिए बहुत अच्छा है, किसी तरह की परेशानी नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। मिथुन राशि के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? एक हरी इलायची उल्टे हाथ से पकड़कर मुख में डालकर कुछ देर तक चूसना है। ओम श्रियै नमः का जाप करना है। क्या नहीं करना आज? काला रंग नहीं पहनना है। बैंगनी रंग की शुभता है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, दिनांक चार जुलाई, दिन रविवार। पढ़ने में आज खूब मन लगेगा, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, व्यापार अच्छा करेंगे, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे, मकान संबंधी चिंता दूर होगी। आज दाम्पत्य जीवन ठीक नहीं है, पत्नी के साथ कुछ विषमताएं रहेंगी, एक दूसरे के प्रति आज कुछ दोष पैदा हो सकता है। लव लाइफ आपके लिए बहुत अच्छा है, अनुकूल है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द की शिकायत रहेगी। प्रयोग के तौर पर कर्क राशि वालों को कहीं हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? अपने राज किसी से भी शेयर मत करिएगा। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत छाछठ। सिंह राशि, रुके काम बन रहे हैं आज, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आएगी। व्यापार आपके लिए ठीक नहीं है, यहाँ पर कष्ट बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज सकारात्मक प्रभाव डालेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच बहुत सौहार्द रहेगा, स्नेह रहेगा। लव लाइफ में उलझन बढ़ेगी आज, लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की दिक्कत, कमर दर्द की शिकायत, शुगर की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए चार जुलाई को? आज उपाय के तौर पर किसी पौधे के नीचे की मिट्टी से मस्तक पर तिलक लगाइएगा। क्या नहीं करना है, बड़ों को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 51। कन्या राशि, काम बन रहा है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, कोई रुकावट नहीं है। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस कहीं से भी ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत सकारात्मक है, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र उलझा देगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए परेशान करने का कारण बनेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, एक दूसरे के प्रति बहुत सजगता के साथ, शांति के साथ कदम बढ़ाएंगे। लव लाइफ आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर दर्द, आंखों की तकलीफ बढ़ सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए कन्या राशि वालों को? तीन बूंद सरसों का तेल उल्टी हथेली पर रखकर ओम शम शनिश्चराय नमः कहते हुए किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है कन्या वालों को? आज जानबूझकर अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत 58। तुला राशि, शिक्षा के लिए जो सोचा था आज पूर्ण कर लेंगे। पढ़ाई में मन खूब लगेगा। व्यापार आपके लिए दुख देने का कारण बनेगा। बिजनेस की स्थिति आपके फेवर में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आप पर अच्छा है, प्रभाव अच्छा डाल रहा है, किसी तरह की रुकावट नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र उलझा देगा, गवर्नमेंट सेक्टर ठीक नहीं है आपके लिए, परेशान कर सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, एक दूसरे के प्रति बहुत सौहार्द रहेगा, समय देंगे, काम बनेगा। लव लाइफ, इसमें तो उठापटक बहुत अच्छे से चलेगा आज। नए प्रपोजल मिल सकते हैं, सोच समझ करके एक्सेप्टेंस देना होगा, परेशानियां बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी के साथ साथ डाइजेशन प्रॉब्लम भी हो सकता है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? गंगा जल और गुलाब जल उल्टी हथेली पर रख करके दाहिने हाथ के अंगूठे से स्पर्श करके एक बार तिलक लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है, दूसरों को जवाब देने से पहले जल्दीबाजी मत करिएगा, सोच समझ कर जवाब दीजिएगा। केसरिया रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, दिनांक चार जुलाई, शिक्षा बहुत अच्छी है, पढ़ने में हर प्रकार की शुभता मिलेगी, लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस में रुकावट आ सकती है, परेशानियां बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा। सरकारी क्षेत्र मुश्किलों में डाल रहा है, थोड़ा सा विचार करके तब कदम बढ़ाइएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, परेशानी बिल्कुल नहीं आएगी, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। लव लाइफ, मामला यहाँ पर गड़बड़ है। लव लाइफ में कई तरह की समस्याएं बढ़ रही हैं। लव लाइफ परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज छाती में दर्द हो सकता है, घुटनों में तकलीफ, आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए वृश्चिक वालों को आज? ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः, ये मंत्र आज कम से कम 108 बार जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? क्रोध में रिएक्ट नहीं करना है। भूरा रंग शुभ है, 60% का भाग्य है। धनुराशि, विवाद हो सकता है, पढ़ने में आज दिक्कत आएगी, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, लाभ होगा, दक्षिण दिशा से ऑफर आएगा। प्राइवेट सेक्टर उन्नति दे रहा है, सरकारी क्षेत्र उलझा देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ में आज प्रपोजल्स मिल सकते हैं, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम, माइग्रेन की दिक्कत रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? दाहिने पांव के घुटने पर थोड़ा सा सरसों का तेल मालिश करिए। क्या नहीं करना है आज? बड़ों को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 63। मकर राशि, दिनांक 4 जुलाई, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। शिक्षा में जो सोचा है वो हो जाएगा। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल माहौल पैदा कर रहा है, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र कहीं से कुछ न कुछ समस्या पैदा करेगा, कष्ट बढ़ाएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, कोई रुकावट परेशानी नहीं आएगी। लव लाइफ में परेशानियां बढ़ सकती हैं। उठा पटक दिखाई दे रहा है। लव लाइफ कुछ न कुछ परेशान कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज का दिन मकर राशि वालों को जुकाम, खांसी और थोड़ा बहुत डाइजेशन को भी लेकर के दिक्कत करेगा। उपाय के तौर पर, प्रयोग के तौर पर मकर राशि वालों को ओम गंगणपतये नमः, भगवान गणेश के इस बीज मंत्र का जाप करना होगा 7 बार। क्या नहीं करना है आज? दूसरों के काम में हस्तक्षेप नहीं करना। हरा रंग शुभ है, 58% का भाग्य है। कुंभ राशि, पढ़ने के लिए आज जो विचार किया है वो आपका पूर्ण होने जा रहा है। शिक्षा में कहीं कोई रुकावट ही नहीं, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापार में कष्ट बढ़ेगा, बिजनेस आज रुक सकता है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज सकारात्मक प्रभाव डाल रहा है, सब प्रकार की शुभता आपके साथ बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए उलझन पैदा करेगा, रिस्क लेने से बचने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, आज कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। बच्चों का सुख बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ में उलझन है, परेशानियां बढ़ सकती हैं, सोच समझ कर निर्णय लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम के साथ साथ आंखों की तकलीफ भी दिखाई देता है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज किसी ज़रूरतमंद को दवा का दान जरूर करिएगा। क्या नहीं करना है? लाल रंग का परहेज नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, 66% का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ने में आज बम बम निकलेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आएगी। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा।
प्राइवेट सेक्टर में परेशानियां बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल स्थिति पैदा कर रहा है। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा लय बना रहेगा। लव लाइफ, इसमें कुछ न कुछ रुकावट आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, लीवर और आंख की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए मीन राशि वालों को? अगर आपकी राशि मीन है, ओम चामुंडायै नमः, माँ दुर्गा के इस मंत्र का सात बार जाप करिए। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के घर का भोजन नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए आज की चर्चा करते हैं भाग्याक्षर की। मेष घ अक्षर, वृषभ ग, मिथुन भ अक्षर, कर्क व, सिंह रा अक्षर, कन्या या, तुला सा अक्षर, वृश्चिक ब, धनु व अक्षर, मकर हा, कुंभ झ अक्षर, मीन पा। शुभ भाग्य अक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लिख लीजिए और अपने पास रख लीजिए। सक्सेस की किसी पौधे के नीचे दूर्वा रखकर फिर ओम बुम बुधाय नमः का जाप कर लीजिएगा। दूर्वा रखना है, दूब घास, ओम बुम बुधाय नमः हो गया। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी और बर्थ एनिवर्सरी है, उनको शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयाँ। ईश्वर आपको दीर्घायु दे, आपकी युगल जोड़ी हमेशा सलामत रहे, सौहार्द में रहे। उपाय क्या करना है जिसकी आज बर्थ एनिवर्सरी है? काला कपड़ा का दान सफाई कर्मचारी को करना है और दो बच्चों की शिक्षा में मदद करना है। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, छोटे बच्चे की शिक्षा में मदद करके दो लोगों को भोजन करा दीजिए। इतना सा करना है। Thank you so much. मुम्बई में हम पड़े हुए हैं, आपके लिए पड़े हैं। सुबह नौ से दोपहर बारह तक कभी भी किसी भी दिन अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। डायरेक्ट आइए, मुलाकात करिए। No need to pay in advance. Thank you. अपना बहुत ख्याल रखिए। नमस्कार। श्री कृष्णा, श्री राधे।